मध्य प्रदेश की ब्यौहारी विधानसभा से कांग्रेस के विधायक रामपाल सिंह जी मौजूद हैं हमारे साथ। उन्होंने क्षेत्र में किस तरह का डेवलपमेंट किया और त्रिस्तरीय पंचायत में भी तीन बार के चुनाव लड़ने के बाद वहां का अनुभव और मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य के रूप में अनुभव। चूंकि अगर मध्य प्रदेश में विकास की हम बात कर लें तो जो बॉडी है वो ग्राम पंचायत से लेकर जिला पंचायत और जनपद तक ये विकास की बॉडीज होती हैं और उसमें विधायक का एक अहम रोल होता है जहां वो इस वक्त मौजूद हैं। लेकिन हाँ, ये कहा जाए कि विपक्ष के विधायक हैं तो कितनी चुनौती क्षेत्र में विकास कराने की विपक्ष के विधायक के सामने रहती है, वो भी रामपाल जी से जानने की कोशिश करेंगे। रामपाल जी, इन चार सालों का अगर लेखा जोखा हम देखें तो सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य और शिक्षा, ये वो मुद्दे हैं जो सीधे जनता से जुड़े होते हैं। सबसे पहले अगर हम बात अस्पतालों की कर लें, क्या हालात है?
देखिए, अस्पतालों की जो बात है, मेरे यहाँ मेरे यहाँ दो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, एक ब्यौहारी है आपका और एक जयसिंहनगर है। दो ब्लॉक भी हैं, दो जनपद हैं और इसके अलावा सामुदायिक अन्य जगह भी है, जैसे बनसुकली है आपका, निपनिया है, बुढ़वा है। कई इन सब जगहों में प्रॉपरली मैं बात करता हूँ ब्यौहारी शहर की, वहाँ भी डॉक्टरों की इतनी कमी हमने कई बार लिखा पढ़ी किया, कई बार मंत्री जी से भी मिला, कई बार आयुक्त पीएस सबसे मिले हम स्वास्थ्य विभाग का, लेकिन जैसा स्टाफ चाहिए, जैसा सुविधाएं चाहिए वहाँ आज भी नहीं है। यहाँ तक कि जिला की जो अस्पताल हैं उनमें जो मशीनरी हैं, उपकरणें हैं, वो बहुत अच्छे नहीं हैं और बहुत अच्छा स्थित माने अस्पतालों की नहीं है। न तो उपकरण है, न ही डॉक्टर हैं। अगर कोई डॉक्टर गया भी है तो पाँच छः माह रुकता है, इसके बाद वो चला जाता है।
आपने स्वास्थ्य मंत्री से इस विषय में बात की?
हमने स्वास्थ्य मंत्री, आयुक्त, पीएस सबसे लिखा पढ़ी किया है और जब भी विधानसभा आता है तो हमें अवसर मिला है तो हमने बात भी रखी है कि ये कमियां हैं यहाँ और ये मूलभूत सुविधाएं हैं।
बिल्कुल, शिक्षा बेहद ज़रूरी है। स्कूल खुले क्या? नए किसी कॉलेज की स्थापना हुई है? आईटीआई, औद्योगिक प्रशिक्षण केंद्र?
देखिए, मैं शुरू से जब से मैंने विधायक बना, मेरी कार्रवाई विधानसभा में देख ली जाए, मैंने अपने क्षेत्र में, मेरा जो क्षेत्र है जहाँ से मैं आता हूँ वो पूरा संपूर्ण लगभग आप मान के चलिए कि 80 परसेंट ट्राइबल है। जहाँ का मैं रहने वाला हूँ एक बहुत बड़ा गांव है। माननीय सीएम साहब वनवासी यात्रा के दौरान बनसुकली में उनका पदार्पण भी हुआ था, उस समय भी वहाँ मांग की गई थी। जब मैं विधायक चुन के आया तो मैंने उनसे बात किया कि, और यहाँ तक कि विधानसभा में जब उच्च शिक्षा की बात आई है मैंने बात रखा। एक तो हमारा जो क्षेत्र है वो आपका नक्सल प्रभावित सीमा से लगती है, छत्तीसगढ़ की सीमा, जनकपुर तहसील लगती है, भरतपुर तहसील लगती है, और वहाँ से जयसिंह नगर और ब्यौहारी की दूरी लगभग 50 किलोमीटर, शहडोल जाएं तो 100 किलोमीटर। जो ट्राइबल के लोग हैं उच्च शिक्षा से वंचित हो जाते हैं, खासतौर से जो बच्चियां हैं वो नहीं पढ़ पाती हैं। हमने कई बार मांग किया। और एक क्षेत्र और है मेरा बुड़ पपौन क्षेत्र, ब्यौहारी के पश्चिम में लगता है और वो लगभग समथिंग चालीस किलोमीटर दूरी है। तो दोनों जगह मैंने कॉलेज की मांग किया था, नहीं हुआ। बहरहाल हम बात करते हैं आपके प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय, हाई स्कूल, हायर सेकेंडरी। मैं ये समझता हूँ, देखिए कि शिक्षा एक ऐसा चीज है जो आदमी का सर्वांगीण विकास करता है, एक चहुमुखी विकास होता है, समाज में एक अच्छा विकास होता है। अब वही उसी की स्थिति आप देखिए, शिक्षा की मैं समझता हूँ जितनी बेकार स्थिति आज मध्य प्रदेश में शायद कभी नहीं रहा है। हम लोग भी गांव से पढ़ के हैं और टॉपर स्टूडेंट थे हम लोग, बहुत अच्छे पढ़ने में थे। अब आज गांव की स्थिति देख रहे हैं, कई ऐसे मेरे यहाँ हैं, जब भी प्रभारी मंत्री जी गए हैं, उमाशंकर गुप्ता जी रहे, मैंने कहा साहब, उनके अधिकारी उनको ये बताते हैं कि साहब हमारे पूरे तैनाती हैं, शासकीय जो मास्टर हैं, शिक्षक हैं। मैंने कहा कि पूरे तैनाती हैं, बोले हाँ। बेल्हा एक गांव है साहब, इंटीरियल गांव है मेरे यहाँ, वहाँ एक भी शिक्षक नहीं थे, दो शिक्षक वो भी आपके अतिथि शिक्षक थे, उनको रखा गया था। अब कुल मिला के यह कहना चाहिए, हाई स्कूल में तो आपके एक एक शिक्षक है, क्या पढ़ाई करवाएंगे? आपके हायर सेकेंडरी स्कूलों में जितनी चाहिए स्टाफ वहाँ नहीं है। कुल मिला के शिक्षा की दुर्गति, मैं ये कोई ये नहीं कि मैं कांग्रेस का विधायक हूँ इसलिए बड़ा तकलीफ होता है जब गांव में जाते हैं, लोग कहते हैं कि ये व्यवस्थाएं नहीं है। कुल मिला के बहुत खराब स्थिति है। और एमडीएम जो चलता है, एमडीएम मध्यान्ह भोजन, मैं ये चाहता हूं कि मध्यान्ह भोजन से नेतागिरी के अलावा वहां कुछ भी नहीं हो रहा है। बच्चों को इसको तो बंद कर देना चाहिए, पालकों के खाते में पैसा देना चाहिए और इसको हटा देनी चाहिए। नेतागिरी के अलावा कुछ नहीं हो रहा है। आज शिक्षक का जिस तरह गरिमा होनी चाहिए, शिक्षकों को जिस तरह से हम लोग उस समय कितनी आदर करते थे, आज सब हट गया है, कहीं कुछ नहीं है। और ग्रामीण अंचल में शिक्षा चौपट है।
क्यों हुआ ये पतन?
ये पतन भाई सरकार देखिए, एक तो भर्ती नहीं कर रहा है, कायदे से शिक्षकों की भर्ती करनी चाहिए, आज भी शिक्षकों की भर्ती नहीं हुई है। आपका अभी आतिथ्य विद्वान या अतिथि शिक्षकों के द्वारा पूरी पढ़ाई करवाई जाती थी, इस बार वो भी भर्ती नहीं की गई है, उसमें भी नेतागिरी बीस्ट हो रहा है। अतिथि शिक्षकों के लिए भर्ती कर दें तो सब अच्छा। और सरकार की लाचारी के कारण है, जब दिग्विजय सिंह की सरकार थी मध्य प्रदेश में, उस समय हमने देखा है कि शिक्षक का व्यवस्था अच्छा था, बिल्डिंगें खपरैल थी। आज बिल्डिंगें बहुत अच्छे हैं, लाइट चली गई हैं, आपके कंप्यूटर है, आपके पूरे सिस्टम वहां कर दी गई, लेकिन पढ़ाई जीरो है, शिक्षक है ही नहीं है। या जो शिक्षक हैं भी वो दूरी से आते हैं, पता चला कितने बजे पहुंचना है, साढ़े दस बजे, वो पहुंच रहे हैं बारह बजे, कोई देखने वाला नहीं है।
लेकिन ये जो टेम्परे टेम्परेरी शिक्षक की व्यवस्था है वो उसी दौर से शुरू हो गई थी, तो उसमें क्या रहा, क्यों आखिर ऐसी ऐसे निर्णय लेने पड़े? जो टेम्परेरी शिक्षक हैं वो दिग्विजय सिंह जी की सरकार के समय से शुरू हुए, क्या वो एक खामी आपको लगती है?
नहीं, दिग्विजय सिंह के समय में तो मैंने ये देखा, उस समय ईजीएस स्कूल तमाम गांव गांव में खोले, गांव पर टोले में स्कूल, टोला का ही व्यक्ति शिक्षक होगा। उस समय बहुत अच्छी व्यवस्थाएं थी। आपके हायर सेकेंडरी हाई स्कूल सबका हम बड़ा माने अच्छे से जानते हैं। लेकिन अब जो ये हमने चार साल के क्या ये लगभग उसके पहले से थोड़ा हम देखते आए हैं, 2007-8 से देखें कि बेहद कमी है शिक्षकों को। और मैं माने कुल मिला के शिक्षा की तो अब बात ही ना करें, पूरी चौपट है ग्रामीण अंचलों में।
बिल्कुल। और सड़क की स्थिति क्या है? सड़कें क्या ग्रामीण इलाकों में हर गांव आपका जुड़ गया है विधानसभा क्षेत्र का मुख्यालय से?
सड़कों की जहां स्थिति की बात करें, मेरे विधानसभा में लगभग लगभग मेरे विधानसभा में सड़कों की स्थिति बहुत अच्छा है। प्रधानमंत्री रोड कनेक्टिविटी पूरे हो चुके हैं लगभग लगभग। अभी मेरे यहाँ बीस स्वीकृत हुए हैं और हमने प्रयास भी किया है और लगभग लगभग हम ये कह सकते हैं कि सड़कों की स्थिति अच्छा था। जिस क्षेत्र को मैं बिलोंग करता हूँ, बहुत सारे क्षेत्र मेरा आईएपी में आता था, नक्सल प्रभावित सीमा में आता था और ट्राइबल से भी बहुत सारे काम हुए हैं। तो कुल मिला के ये कहना चाहिए कि सड़कों की स्थिति अपने यहाँ लगभग मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत अच्छा है। कुछ ही ऐसे जगह हैं, कुछ ही ऐसे जगह है जहाँ पे आज भी थोड़ा सड़क और पुलियों की, जहाँ आवागमन एक गांव से दूसरे गांव नहीं जा सकते, तो कुछ ही जगह लगभग लगभग ठीक स्थित है।
पीने का पानी और सिंचाई के लिए पानी, पीने के पानी के लिए बहुत सारे स्थानों से इस तरह की रिपोर्ट आ रही है मध्य प्रदेश के कई इलाकों से कि अल्प वर्षा के कारण वहाँ पीने के पानी की भी कमी हो सकती है। सिंचाई के लिए भी किसानों को ये कहा जा रहा है कि ऐसी फसलों को लगाएं जिनमें पानी कम लगे। इसको लेकर किसी तरह की तैयारी आपके क्षेत्र में?
जी, सबसे पहले तो मैं आपको शुद्ध पेयजल की बात करूंगा। मेरे ब्यौहारी में बाण सागर, बाण सागर जो आपका डैम बना हुआ है, बाण सागर से लगभग 33 करोड़ का एक अलग प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है और हमारे प्रयासों से हम हम विधायक नहीं बने तो उसके पहले वो स्वीकृत था, लेकिन वो ठंडे बस्ते में पड़ा था और केंद्र से वित्त पोषित है वो योजना। और जब से हम विधायक हुए तो हमने प्रयास किया और आज के डेट में आपका बाण सागर से पाइप के द्वारा आके ब्यौहारी वो पानी का प्यूरिफाइड होगा, इसके बाद फिर ओवरहैंड टैंक में जाएगा, पूरी पाइपें बिछ गई हैं और ब्यौहारी नगर नगर पंचायत में बहुत अच्छा शुद्ध पेयजल पीने की व्यवस्था ये हमने प्रयास करके और लगभग लगभग अब वो चालू होने की स्थिति में। कुछ ऐसे गांव हैं जहां आज भी हैंडपंप की आवश्यकताएं हैं, जहां पे कुछ जगह तो वाटर लेवल कम है, ये पहले जो खुदाई हुआ कई जगह तो भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ गया, 80 फीट खोदे जबकि 300 फीट खोदना चाहिए, 300 फीट खुदा होता आज भी पब्लिक को कोई वो न जाता। मैं ये कहता हूँ सबसे पहले तो जिस तरह से अपन पोलियो को उन्मूलन कर रहे हैं, इसी तरह से हैंडपंप कहाँ कहाँ हो सकता, सरकार पूरे मध्य प्रदेश में अगर चिन्हित करवा ले कि यहाँ यहाँ हैंडपंप या ग्रेवल पैक बोर हो जाए, लोगों को पीने से निजात मिल जाए। इसी तरह बिजली कर दें उन्मूलन टाइप से। रही बात सिंचाई की, मेरे विधानसभा में सात आठ डैम स्वीकृत हुए हैं जो दो दो तीन तीन गांव की सिंचाई करते हैं। जैसे आपका एक रिमार है और आपका एक ये पथरवार के पास कौन सी गांव है, सारतपुर है, और आपका सनौसी है, फिर आपका बिजहा है, फिर आपका ये आपका टेटका है। इसके अलावा आपका जो हिरवार है, मैं कई बार विधानसभा में इस बात को रखा कि दिया तले अंधेला, डूब में हम लोग प्रभावित हुए हैं, पानी पूरी कहाँ जा रही है, आधार स्टेट को आप दे रहे हो, रिवर सीधी सतना को दे रहे हो, और हमारे यहाँ क्यों सिंचाई नहीं हो सकती है? क्या ऐसी प्लान नहीं बनाएंगे? हमने तो सीएम साहब से भी मिले थे, फुंदेलाल मार्को जी और मैं दोनों विधायक गए थे। उस समय भी हमने कहा कि माननीय अगर ऐसी कोई प्लानिंग करिए कि हमारा पूरा ब्यौहारी क्षेत्र सिंचित हो, तो अभी आपसे बताऊं सात हजार हेक्टेयर लगभग फोर्टी नाइन विलेज जो है मेरे यहाँ जुड़े हैं, जो पूरी सिंचित होंगे, लगभग उसका टेंडर भी ओपन हो चुका है। और दूसरा आपका एक भन्नी जलाशय है, भन्नी जलाशय में 144 गांव लगभग सिंचित हो गए, जिसमें आपका पूरा बुड्डिया, बनासी, भमराहा प्रथम से लेके आपका खड्डा, अखेटपुर, झरौसी, ये बड़े बड़े गांव हैं, ये पूरे सिंचित हो रहे हैं। आपका सनौसी डैम से काफ़ी सिंचाई हो रहा है और लगभग लगभग सिंचाई के बारे में हमने पूरा प्रयास किया, हर जगह हमारी प्रस्ताव हमने पूरा प्रस्तावित किया और उस समय पंकज अग्रवाल साहब थे, उनसे काफ़ी हमको मदद मिला और आपके मंत्री जी से भी हमने कई बार लिख के दिया, उन्होंने भी। तो कुल मिला के एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी, सिंचाई का हमने बहुत बड़ा एक साधन बना लिया है, विपक्ष में होते हुए हमने एक बहुत बड़ा वो किया है और लोगों को एक अच्छा लाभ मिलेगा और क्षेत्र में एक अच्छी तरक्की होगी। किसानों के लिए एक बहुत बड़ा आ, कहना चाहिए वो बहुत बड़ा एक।
लेकिन किसान को लेकर एक समस्या है, उत्पादन बढ़ रहा है, बाजार उपलब्ध नहीं है, रेट बहुत घट रहे हैं और उसमें नुकसान किसान को हो रहा है।
जी, जी हाँ, हो रहा है ना सर। किसानों को किसानों को बहुत, ये बात बिल्कुल सही कह रहे हैं कि नुकसान, देखिए किसान किसान हर तरह से मारे जा रहे हैं, अन्नदाता वही है और हम सब बनते हैं, जब तक नहीं बनते तो लगता है किसानों के बात करेंगे, बनने के बाद किसान को सब भूल जाते हैं।
क्या उपाय होना चाहिए?
और जबकि किसान वास्तव में रियल बताएं वो अन्नदाता है, उसके हित में हमें सोचना चाहिए, उसके लिए करना चाहिए। और अपने यहाँ तो देखिए मुख्य जो फसल है, मुख्य फसल धान और गेहूं है। धान गेहूं खरीदी अपने यहाँ सोसाइटियों में होती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं जाती। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे आपका उड़द है या आपके भुट्टा है और सोयाबीन तो होता ही नहीं अपने यहाँ, और तिल वगैरह है, ये भी सब बहुत कम मात्रा में होता है, तो लगभग लगभग सेठ साहूकारों के यहाँ लोग बेच देते हैं। फिर भी मंडी है अपने यहाँ, इस बार हम लोगों ने प्रेरित किया कि भाई मंडी में बेचा जाए, सब कुछ है, तो लगभग हो गया, ठीक है।
आपको नहीं लगता कि किसान को लेकर जो बखेड़ा इस वक्त प्रदेश में खड़ा हुआ है, ये भाजपा के लिए बड़ा नुकसानदायक होगा?
किसानों के लिए जिस तरह से किसानों की दुर्गति है, इस सरकार ने जो दुर्गति मचा के रखी है, आप तो इधर आप देख ही लिए हैं, आप खरगोन तरफ इधर का पूरे जो किसान हैं, किस तरह से किसानों के साथ लगी सरकार लाठी चार्ज किया, किसानों के ऊपर गोली चलवा दी। वो पूरा मध्य प्रदेश के किसानों की दर्द है, पूरे मध्य प्रदेश के किसान इस बात को जानते हैं बहुत अच्छे से। और जब समय आएगा तो इस सरकार को ये जनता जवाब देगी, वो किसानों के साथ जिस तरह से बर्बरतापूर्ण तरीके से लाठी चार्ज और गोली चलाना ये सब किए। हर जगह आज हमारे यहाँ भी कई ऐसे किसान हैं जिनको बिना अल्टीमेटम दिए अगर वो कर्ज लिया है, उसके घर में जाके ताला लगा देना, उसकी ट्रैक्टर उठा लाना, बिल नहीं पटा रहा उसकी मोटरसाइकिल उठा लेना, वो सब आक्रोशित हैं और बहुत अच्छे से जानते हैं। और जब वक्त आएगा 2018, 2018 में वो बताएंगे कि इस सरकार के खिलाफ कैसे लोग रहेंगे और तब जवाब ये देंगे।
आदिवासी कल्याण के लिए सरकार जितने काम का दावा करती है, क्या आपको ग्राउंड पर दिखता है, ग्राउंड जीरो पर, कि हाँ हर आदिवासी का कल्याण हो रहा है, विकास हो रहा है?
इस बात को हमने विधानसभा में भी रखा था, ट्राइबल की जब बात आई थी तो आदिवासियों के लिए ढेर सारे पैसे आते हैं, बहुत सारे, और आज से नहीं, न जाने कब से आ रहा है, लेकिन वो ट्राइबलों का पैसा का ये रता पता नहीं है कि कहाँ जाता है। ट्राइबल के पैसे को पता चला कि आपके मेट्रो ट्रेन में लगाई जाती है, उनके पूरे बजट जो है तो कुछ तो इसमें लगा दी जाती है। आज भी हमारा जिला संपूर्ण ट्राइबल है, शहडोल जिला, लेकिन आज आप जाके देखिए विकास की जो गति होनी चाहिए, जो डेवलपमेंट होनी चाहिए, वो आज भी नहीं है। ट्राइबल विभाग से उन आदिवासियों के किसी को मुफ्त में पंप दिया जाता है। अब कुछ ऐसे पंप दिए गए हैं जिनके पास ना तो कोई बोर है, ना कोई कुआं है, ना इंदार है, पंप दे दी गई है, ना वहाँ बिजली के साधन इलेक्ट्रिक पंप दे दिए गए। मतलब कुल मिला के संरचनात्मक तरीके से सोच बना के कोई चीज का वहाँ पे क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा है।
बिजली की भी ये स्थिति है, बिजली तो 24 घंटे कहती है सरकार।
हाँ, बिजली रियल आपसे बता रहा हूं, मैं कांग्रेस का विधायक होने के नाते नहीं, मैं, मैं रियल बता रहा हूं। आज मेरे यहाँ आज भी पूरे नाम मेरे पास हैं, 48 ट्रांसफार्मर जले हैं जहां मैं आंदोलन कर चुका हूं, ब्यौहारी में सब कुछ कर चुका हूं, सरकार के खिलाफ धरने में बैठ चुका हूं। उन किसानों का आज तक ट्रांसफार्मर नहीं बदली गई। किसान बिल्कुल, अ, बड़े आक्रोशित हैं कि ट्रांसफार्मर नहीं बदले जा रहे हैं, 24 घंटे ट्रांसफार्मर भी बदल दी जाए, 24 घंटे की जो ये कह रहे हैं बिजली दे रहे हैं। मैं दावे के साथ कहता हूं, मेरे साथ कोई चल के गांव में रुक ले और बता दे कि 24 घंटे इनको बिजली मिल रही कि नहीं। हमारे गांव में क्या है, आपके पूरे विधानसभा की मैं बात कर रहा हूं, कहीं 24 घंटे बिजली नहीं दी जा रही। किसान कितने परेशान हैं बेचारे की जरूरत से ज्यादा। वो किसान माने मेरे से तो न जाने कितने बार मेरी ट्रांसफार्मर के संबंध में कितने बार बात होती है। मैंने अभी ध्यानाकर्षण में ट्रांसफार्मर का भी लगाया है, देखिए अगर स्वीकार होता है तो उसमें आएगा तो अपन बात रखेंगे। लेकिन आपसे बताऊं, किसान आज सबसे अधिक परेशान है तो बिजली में।
आपके लिहाज से शिक्षा की स्थिति ठीक नहीं है, स्वास्थ्य की नहीं है, सड़क आपके प्रयास से जो हुआ वो आपने अपने क्षेत्र में करवाया है, किसान भी परेशान है।
सड़क ठीक है जी, हाँ।
इन तमाम परिस्थितियों को लेकर कांग्रेस पार्टी क्या कुछ कर रही है, चूंकि 2018 सामने है?
नहीं, हम तो देखिए इसके लिए आंदोलन भी कर रहे हैं, गांव-गांव जाके लोगों को बताते हैं सरकार की क्या नीयत है, ये क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है। और देखिए आज के परिस्थिति में शहडोल जिला नहीं, ब्यौहारी नहीं, बल्कि मध्य प्रदेश में जनता ये जान चुकी है इनके कथनी और करनी में कितना फर्क है। ये कहते कुछ है, आज इनकी जितनी योजनाएं हैं, इनकी सबसे प्रिय योजना लाडली लक्ष्मी योजना। मैं चैलेंज करता हूं शहडोल जिले का पूरे परियोजना बार मैंने पिछले बार विधानसभा में रखा था बात कि अंतिम जो लाडली लक्ष्मी योजना कितने को आपने प्रमाण पत्र जारी किया है, कितने को नहीं, आज भी नहीं किए हैं। उस समय सदन में स्वीकार की थी मंत्री, मंत्री महिला बाल विकास, उन्होंने स्वीकार की थी कि विधायक जी हम यहाँ से, यहाँ से अधिकारियों को भेज के भोपाल से उच्च स्तरीय जांच करवाएंगे। आज तक नहीं हुआ जांच। इनकी जितनी योजनाएं हैं, योजना देखिए, योजना कोई भी सरकार हो योजना अच्छा बनता है, उनका क्रिया माने निचले स्तर से उसका सही क्रिया का रूप दिया जाए, क्रियान्वयन अच्छे से हो तो योजना कोई खराब नहीं होती है, सब अच्छे। लेकिन आज भी जाइए तो धरातल में इनके कुछ भी नहीं है, ये चाहे जो भी कहें, और पूरे जनता ये बात को जानती है। हमारे विधानसभा में भी लोग सब ये जानते हैं कि इनके कथनी करने में कितना फर्क है। बिजली के साहब, मैं एक चीज आप लोगों को बताना चाहूंगा कि बिजली की वो स्थिति है कि कई ऐसे आदिवासी हैं जिनके तेरह तेरह हजार बिल है और बिजली लगी ही नहीं है, उनके यहाँ बिजली गई ही नहीं है। मैंने पिछले बार विधानसभा में रखा था, एक प्रश्न ही लगाया, बिहारी सिंह गोंड आपके रंगी टोला के हैं, तेरह हजार बिल आए, वो आदिवासी बोला मैं फांसी लगा लूंगा। मैं नहीं, मैं गया भ्रमण में, कब फांसी लगाने की दादा जरूरत नहीं, आपका सेवक है, आपका सेवक, बताओ क्या है तकलीफ। उन्होंने बताया कि ये है, उसको ले करके मैंने विधानसभा में रखा, फिर मानपुर से जुड़ती है उमरिया डिस्ट्रिक्ट से, वो उसकी जो सप्लाई है बिजली की, तुरंत जेई बई पहुंचे सलगा वो हुआ। तो इस तरह से कई ऐसे लोग, माने बिजली का बिल इतना बढ़ा हुआ आता है जिनके यहाँ लगा भी है, तो आज बिजली से इतना परेशान है। ट्राइबल के लोग तो बिजली जलाना बंद कर दिए हैं बेचारे। पहले वो बोलते थे, पहले कम आता था, कांग्रेस की भी सरकार थी, दिग्विजय सिंह की सरकार थी, उस समय बिजली का इस तरह से नहीं, जरूर कम मिलती थी बिजली, मैं मानता हूँ उत्पादन नहीं रहा, प्रोडक्शन नहीं रहा, जो भी खामियां रही हों, लेकिन इस तरह से नहीं था। इनमें तो 24 घंटा का नाम है, बिजली दे नहीं रहे। दूसरी बात, बिजली का बिल इतना करंट रहता है कि जिसकी कोई सीमा नहीं है।
कांग्रेस का जो संगठन है उसमें इस वक्त कितना करंट है? नए प्रभारी हैं, नई तैयारी है?
बहुत अच्छा है सर। अभी जो हमारे नए प्रभारी बने हैं बबरिया जी, इनका जो रूपरेखा बना है वो इतना बढ़िया सिस्टमेटिक बना। हालांकि हम लोग बहुत पहले ये मन में सोचा करते थे कि डिवाइड किया जाए, बहुत लंबे कई पोलिंग बूथ का एक ब्लॉक होता है, अगर उनमें अस्सी अस्सी पोलिंग बूथ करके एक ब्लॉक बना दी जाए और उन ब्लॉक में तीस तीस करके एक आपका मंडल बन जाए और फिर दस दस का एक सेक्टर बन जाए और उसमें सेक्टर बन जाए, फिर सेक्टरों में भी डिवाइड कर लें, तो ऐसे में क्या है, संगठनात्मक तरीके से बहुत मजबूती मिलता है और अच्छा है। और ये जो चल रहा है बाबरिया जी का ये प्लान, ये बहुत अच्छा है और इससे हम लोग तो क्या कार्यकर्ताओं में भी एक ऊर्जा है।
क्या कोई चेहरा घोषित करना चाहिए कांग्रेस को कि एक चेहरे को सामने रखकर लड़ें, जैसे भारतीय जनता पार्टी लगातार शिवराज जी के चेहरे के साथ जीत हासिल कर रही है?
देखिए, हम हैं छोटे स्तर के नेता, विधायक ठीक है, विधायक हो गए, और इस चीज़ पे मैं तो कमेंट्स नहीं करना चाहूँगा क्योंकि हमारे जितने ऊपर हैं सभी सम्माननीय हैं। मैं ये कमेंट्स नहीं करूँगा किसको लाए किसको नहीं। यह कि कांग्रेस का संगठन मजबूत हो, सब एक रहे, हमारे बड़े नेता।
नहीं, किसको लाएं ये तो ये तो तय है कि आप और कोई भी कहे, लेकिन हाँ जब राय वहां पहुंचेगी, घोषणा वहां से होगी, लेकिन एक चेहरे के फॉर्मूले की बात कर रहा हूं मैं, व्यक्ति नहीं कि आप किसको वहां पेश करें, लेकिन हाँ कोई एक चेहरा, क्या ऐसा लगता है कि एक चेहरे के भरोसे पूरा चुनाव जीता जा सकता है?
ना, मैं समझ गया ना सर। जी जी जी। देखिए, हमारे मध्य प्रदेश में जितने रीजन हैं, विंध्य ले लीजिए, महाकौशल ले लीजिए, चंबल ले लीजिए, बुंदेलखंड ले लीजिए, इन और आपका ये नर्मदा नर्मदांचल हो गया, ये सभी जगहों के जो अपने बड़े स्तर के नेता हैं, ये सभी को साथ में और संगठित होकर चलेंगे तभी मैं समझता हूँ अच्छा रहेगा।
बिल्कुल, तो सभी संगठित होकर चलेंगे तो कांग्रेस को जीत मिलेगी।
बहुत बहुत अच्छा रहेगा।
और निश्चित तौर पर जिस तरह की बात रामपाल जी ने कही है कि स्वास्थ्य और शिक्षा के मामले में स्थिति बदतर है, तो ये केवल कांग्रेस विधायकों की पीड़ा नहीं है, बल्कि ये पीड़ा कहें ना कहें लेकिन भाजपा के विधायकों की भी है।
अभी सर
कैमरामैन अभिलाष तिवारी के साथ हित किशोर शर्मा।
अपने।